और पंजाब हर्याना हाई कोड का बड़ा फैसला शंभू बॉर्डर से बैरकेड हटाने के आदेश दिये गए हैं हर्याना सरकार को बॉर्डर से बैरकेड हटाने के आदेश पांच महीने बाद कुलेगा चंडीगर दिल्ली हाईवे ये बड़ी और एहम खबर लगातार किसान जब आंदोलन कर रहे थे प्रदर्शन कर रहे थे उस वक्त इसको एक बाद फिर से बंद कर दिया गया था और अब इसको लेकर पंजाब हराना हाई कोट ने बड़ा फैसा सुनाया करीब पांच महीने के वक्त के बाद अब शम्भू बॉर्डर को खोला जाएगा आवा गमन यहां से जो बादित था आवा जाही जो रुकी हुई थी लगातार वो अब एक बाद फिर से सुचारी रूप से शुरू हो सकेगी ये बड़ी और एहम खबर शम्भू बॉर्डर को एक बाद फिर से खोला जाएगा हर्याना पंजाब हाई कोट ने आज शम्भू बॉर्डर को खोलने के आदेश दिये दिये हैं कोट ने अपने आदेश में साफ शब्दों में हर्याना सरकार को आदेश दिया है कि साथ दिन के अंदर अंदर शम्बू बाॉडर खूल दिया जाए हम इस समय शम्बू बाॉडर पर पंजाब की साइट से हम आपको दिखाना चाहेंगे कि ये सामने शम्बू बाॉडर है जिस पर कि सेवन लेयर सुरक्षा लगाई गई गई है, ताकि किसान आगे मूव ना कर सके, आप देखते हैं कि पहली लेयर के अंदर काटे वाली तार लगी हुई है, दूसरी लेयर के अंदर एक लंबे लंबे कील वाली कोई ग्रिल लगाई गई है, उसके बाद कंक्रीट बिछा कर उस जाने दिया जाए। रास्ते खोले हम उसका सवागत ने आज खब गरीए कोड़गा की सिरिये हैं हैं और किसाना उने रास्ते बंद कर दिये किसान ने कं़रा कारो भर स्में टीम उसके झार जहिए बढ़ने Tian सरकार स्क्राइब कर ओडर कि खिलाव स्प्रीम कोर्ड जा तो, क्या आप लोग भी स्प्रीम कोर्ड पर कुछ अपील करेंगी। कि नहीं कने पेल किया कित वह सरकार की लिएक अपील करेंगे। हम नहीं करीNO कोड में वूशा और पर पहले किया। क्योंकि जो है कोट में आम जनता गेदी जो परिशान है मगर अगर हर्याना सरकार ये करती है तो मैं पंजाब के माधिन से पंजाब सरकार को बेंटी करना जाओंगा जो पंजाब का हजारों करोड रुपे का नकसान हुआ है बीजन सकाला अपना आहम कारोब और शोटे बपा है जो हमारी मागे है वो दिल्ली के रिलेटेड मागे है ना के हमारी पंजाब के कोई रिलेटेड माग है ये थे किसान नेता जिनका कहना है कि जैसे ही बार्डर खुलेगा तो हम जितनी भी किसान यूनियने आपस में बैट कर रनिती बनाएंगे उसके बाद दिली की तरफ कूच करेंगे इनका कहना है कि हमारी मांगे हर्याना सरकार से नहीं है हमारी मांगे केंदर सरकार नहीं है केंदर सरकार से मांग चाहते हैं हम दिल्ली कूच करना चाहते हैं लेकिन हर्याना सरकार ने हमें गलत तरीके से रोका हुआ है वीडियो जनलिस्ट दीपक कुमार के साथ डॉक्टर थानिश्वर शर्मा चंडिगर्ण